तो आज हम स्टाट करने वाले हैं क्लास नाइन चेप्टर थर्टी नक्राइस थर्टीन पॉइंट का कॉश्चन नमबर सिक्स तो पहले हम कॉश्चन पढ़ेंगे उसके बाद हम सॉल करेंगे एह हमस्फेरिकल टैंक इस मेड़ आप और फैन आयरन शीट वन सेंटिमीटर थिक एक हमस्फेरिकल टैंक है जो कि एक आयरन शीट से बना हुआ है जिसकी मतलब की चोड़ाई या फिर मतलब थिक के लोग से वन सेंटिमीटर है और उसका इनर रेडियस जो है वह हमारी वन मीटर है ओके तो फैन्ड दा वॉल्यूम ओफ आयरन निकलना है मैं तो सबसे पहले ह इनर रेडियस ओफ बावल यानिकी टैंक इनर रेडियस ओफ टैंक हमारा वन मीटर है ओके यानिकी वन मीटर यानिकी हंडर सेंटिमीटर होके और हमारी जो थिकनेस है थिकनेस थिकनेस ओफ टैंक हो है हमारी वन सेंटिमीटर यानिकी जो आउटर रेडियस होगी आउटर रेडियस ओफ टैंक जो होगी वह हमारी हंडर प्लस वन यानिकी वन हंडर वन सेंटिमीटर होगी हमें इन दोनों को माइनस करके जो वॉल्यम आएगा वह हमारा वॉल्यम ओफ आयरन होगा तो हम इसे डिरेक्ट करेंगे यानिकी इसे हम बड़ी आर यानिकी बड़ा रेडियस और चूटर रेडियस मानते हैं वॉल्यम ओफ आउटर रेडियस यानिकी आउटर टैंक मान सकते हैं माइनस वॉल्यम ओफ इनर टैंक इनर टैंक ओके वॉल्यम ओफ आउटर टैंक आउटर रेडियस टैंक यानिकी टू अपॉन थ्री पाई आर क्यूब माइनस इसमें हम बड़ी रेडियस लेंगे और इसमें हम टू अपॉन थ्री पाई आर क्यूब लेंगे टू अपॉन थ्री इन्टू पाई हम इसमें टू अपॉन थ्री पाई कॉमन ले लिया है आर क्यूब माइनस आर क्यूब ओके टू अपॉन थ्री इन्टू थ्वेंटी टू अपॉन सेवन ब्रैकेट में बड़ी रेडियस आर क्यूब जो हमारी वन जीरो वन का होल क्यूब माइनस हंड़र का होल क्यूब अब 2 upon 3 into 22 upon 7 101 का whole cube जो होगा वो हमारा होगा 1030301 माइनस इसका तो हमें पता ही है 100000 ओके अब हम इसे माइनस करेंगे तो 2 upon 3 into 22 upon 7 into 0301 ओके यह हमारी आएगी अगर से हम दोनों को 22 into 44 हो जाएगा और 44 into 30301 करेंगे तो हमारा आएगा 133 3244 upon 7 into 321 ओके अब हम इसे 21 से डिवाइड कर देते हैं तो यह हमारा आएगा 63487.8095 सेंटीमीटर क्यूब ओके अब हम इसे हम सेंटीमीटर क्यूब में आ गया लेकिन अब हम इसे मीटर क्यूब में कर लेते हैं तो हम इसके डिवाइड नीचे अपॉन हंड्रेड इंटू हंड्रेड इंटू हंड्रेड लगा देते हैं तो टू से यह टू जीरो यह टू जीओ जू जूर और यह टू तो यह आएगा हमारा 0.6348 हम इतनी वैल्यू लिखते हैं अगर आगे लिखेंगे तो कोई फायदा नहीं रहेगा meter cube हम इसके आगे एप्रॉक्स लगा देते क्योंकि हमने इतनी वैल्यू नहीं लिखी है तो हम इसके आगे एप्रॉक्स लगा देते हैं ओके हमारी यान से यहीं भी खतम होता है अगर हमारी वीडियो अच्छे लगी हो तो लाइक करें शेयर करें सब्सक्राइब करें थैंक्स वर वाचिंग